डियर स्टूडेंट, सभी का स्वागत है आप हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज हम पढ़ेंगे किसी भी संख्या का वर्ग ज्ञात करना, find the square any number. किसी भी संख्या का वर्ग कैसे ज्ञात करते हैं, तो इसमें तीन टाइप की संख्याएं हैं। तो टाइप फर्स्ट क्या है हमारा, टाइप फर्स्ट है यदि इकाई का अंक जीरो हो, यदि इकाई का अंक शून्य है, यदि इकाई का अंक शून्य है तो उस संख्याओं का हम वर्ग कैसे निकालेंगे। जैसे हमारा इकाई का अंक जैसे दस है तो दस का वर्ग कैसे निकालेंगे, बीस है तो बीस का square, तीस का square, हंड्रेड का square, वन थाउजेंड का square, फोर्टी का square, फिफ्टी का square, सिक्सटी का square, सेवेंटी का square. तो इसमें क्या है, हमारा जो यूनिट नंबर है जीरो है, इकाई का अंक अगर जीरो है तो उस संख्याओं का हम वर्ग कैसे ज्ञात करेंगे। तो सबसे पहले हम कहेंगे जैसे इसमें जीरो लिखा है तो जी वर्ग ज्ञात करना है तो जीरो एक जीरो लिखा है तो डबल जीरो उसका हो जाएगा और एक का वर्ग होता है एक, तो टेन का square जो हो गया वो हंड्रेड हो गया, दस का वर्ग सौ। इसमें भी एक जीरो लगा है तो एक जीरो के square जब निका square जब हम निकालेंगे, उसका वर्ग जब निकालेंगे तो उसमें एक जीरो का दो जीरो लग जाएगा और दो का वर्ग चार, तो बीस का वर्ग हो गया हमारा चार सौ। इसमें भी एक जीरो लगा है तो इसमें भी दो जीरो लग जाएंगे और तीन का वर्ग होता है नौ, तो तीस का वर्ग हो गया हमारा नौ सौ। इसमें दो जीरो लगे हैं तो वर्ग ज्ञात करना है तो जी दो जीरो का हम जब square निकालेंगे, दो का दुगना कितना हो जाएगा चार, तो चार जीरो लग जाएंगे और एक का square एक। इसमें तीन जीरो लगे हैं तो तीन जीरो का डबल कितना हो जाएगा छः जीरो, तीन चार पाँच छः और एक का square एक। इसमें एक जीरो है तो एक का दूना दो जीरो लगेंगे और चार का square सोलह। इसमें भी जीरो एक ही जीरो है तो square में दो जीरो लगेंगे और पाँच का वर्ग होता है पच्चीस। इसमें भी एक जीरो है तो एक जीरो में दो जीरो लगेंगे और छः का वर्ग होता है छत्तीस। इसमें भी एक जीरो है तो इसके वर्ग में दो जीरो लगेंगे और सात का वर्ग होता है उनचास, तो सत्तर का वर्ग हो गया हमारा चार हज़ार नौ सौ, साठ का वर्ग हो गया तीन हज़ार छः सौ, पचास का वर्ग दो हज़ार पाँच सौ, चालीस का वर्ग एक हज़ार छः सौ। तो ऐसे हम कोई भी संख्या अगर उसका इकाई का अंक हमारा जीरो है तो उसका वर्ग हम इस वाली ट्रिक से, शॉर्ट ट्रिक से निकाल सकते हैं। कोई भी सवाल में अगर हमारा कोई ऐसे बीच में कोई भी संख्या का वर्ग ज्ञात करना है तो उसको हम ऐसे डायरेक्ट एक सेकंड के अंदर उसका वर्ग निकाल के हम लिख सकते हैं। अब आता है हमारा टाइप टू।
टाइप टू, टाइप टू में यदि इकाई का अंक पाँच हो तो कोई भी ऐसी नंबर आ जाते हैं जो इसका, जिसमें इकाई का अंक हमारा पाँच है, यूनिट नंबर जो है वो पाँच है, तो उसका हम वर्ग कैसे ज्ञात करेंगे, इसका स्क्वायर कैसे निकालेंगे। जैसे फिफ्टीन है तो इसमें भी इकाई का अंक पाँच है तो इसका वर्ग हम कैसे निकालेंगे। ट्वेंटी फाइव है, इसका वर्ग हम कैसे निकालेंगे। पैंतीस है, इसका वर्ग कैसे निकालेंगे। पैंतालीस है, इसका वर्ग कैसे निकालेंगे। पचपन है, इसका वर्ग कैसे निकालेंगे। पैंसठ है, इसका वर्ग कैसे निकालेंगे। पिछहत्तर है, इसका वर्ग हम कैसे निकालें। इसकी भी बहुत शॉर्ट, एक बहुत शॉर्ट तरीका है। जैसे पाँच इकाई का अंक इसमें पाँच है तो इसमें क्या निकालेंगे, पाँच का वर्ग कितना होता है पच्चीस, तो उसको पच्चीस को लिख देंगे। और जो ये दूसरा वाला अंक होता है, दूसरी वाली संख्या होती है, इससे नेक्स्ट नंबर, इससे जो अगली संख्या होती है उसमें इसकी मल्टीप्लाई करके लिखेंगे। तो एक है, एक का अगला नंबर टू, तो एक में एक की गुणा किसमें कर देंगे, दो में, तो दो ही करन दो, तो ये पंद्रह का वर्ग हमारा कितना हो गया दो सौ पच्चीस। ऐसे ही इसमें पच्चीस का वर्ग निकालने के लिए इसमें भी यूनिट नंबर फाइव है, इकाई का अंक पाँच है, तो इसका वर्ग कितना हो जाएगा पच्चीस। तो ये इसका अगला नंबर ये दो है, तो दो से नेक्स्ट नंबर क्या होता है थ्री, तो टू की थ्री में मल्टीप्लाई कर देंगे, दो तीन छः, तो पच्चीस का वर्ग कितना हो जाएगा छः सौ पच्चीस। ऐसे ही इसमें पाँच का इकाई का अंक पाँच है तो पाँच का वर्ग हो जाएगा पच्चीस, और तीन की मल्टीप्लाई करेंगे फोर में, तो थ्री फोर जा ट्वेल्व या तीन चौक बारह, तो हमारा पैंतीस का स्क्वायर हो गया एक हज़ार दो सौ पच्चीस। ऐसी पैंतालीस में पाँच का वर्ग हो जाएगा पच्चीस और चार का नेक्स्ट नंबर फाइव, चार का अगले अगली संख्या चार से पाँच है तो चार की पाँच में गुणा करेंगे, चार पंजे बीस, तो पैंतालीस का वर्ग दो हज़ार पच्चीस। ऐसी पचपन का स्क्वायर में पाँच का वर्ग हो जाएगा पच्चीस और पाँच से अगली संख्या है हमारी छः, तो पाँच छः तीस, तो पचपन का जो वर्ग है वो हो गया हमारा तीन हज़ार पच्चीस। बहुत ही ईजी तरीका है। इसमें भी इसमें भी यूनिट नंबर फाइव है, इकाई का अंक पाँच है, तो पाँच का वर्ग पच्चीस और छः की गुणा नेक्स्ट छः से अगली संख्या कौन सी होगी सात, तो छः की सात में गुणा छः सत्ते बयालीस, तो इसमें पाँच का वर्ग, इसमें भी ऐसे लिखेंगे पाँच का वर्ग पच्चीस, तो सात से जो अगली संख्या है, अगला अगला नंबर है आठ है, सात की आठ में गुणा करेंगे, सात अट्ठे छप्पन, तो पचहत्तर का स्क्वायर हो जाएगा हमारा पाँच हज़ार छः सौ पच्चीस। है ना, बहुत शॉर्टकट तरीका। इसमें आसानी से हम कोई भी संख्या, ऐसी संख्या हमें जब भी हम कोई भी सवाल सोल्व करेंगे तो उसमें ऐसी संख्या आ जाती है जिसमें इकाई का अंक पाँच है और उसका हमें वर्ग निकालना है, तो हम वो कुछ भी टाइम बेकार किए हम उसका डायरेक्ट उसका हम स्क्वायर लिख सकते हैं। पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस हो गया, पच्चीस का स्क्वायर छः सौ पच्चीस हो गया। इसमें कुछ नहीं करना, जो इकाई का अंक है उसका वर्ग लिख देना है और जो ढाई वाला अंक है उसकी नेक्स्ट नंबर में उससे मल्टीप्लाई करके उसमें लिख देना। अब आता है टाइप थ्री। अब आता है टाइप थ्री। टाइप थ्री में अभी तो हमने पढ़ा था, टाइप वन में क्या पढ़ा था, इकाई का अंक अगर हमारा शून्य है। टाइप टू में क्या पढ़ा था, यदि इकाई का अंक पाँच है तो उसका स्क्वायर हम निकालना सीख गए, उस संख्याओं का वर्ग कैसे निकालते हैं। अब आता है यदि जरूरी नहीं है कि इकाई का अंक जीरो ही हो हर बार या इकाई का अंक पाँच ही हो, कभी यदि इकाई का अंक ना तो शून्य हो और ना ही पाँच हो। अब जीरो जीरो भी नहीं है इकाई का अंक और ना ही पाँच है, तो उन संख्याओं का हम स्क्वायर कैसे निकालेंगे। जैसे हमारा ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री का square हम कैसे निकालेंगे, या जैसे फिफ्टी थ्री है इसका square कैसे निकालेंगे, या थर्टी फोर है हम इसका square कैसे निकालेंगे, या कोई भी संख्या ले सकते हैं उसमें। तो फोर्टी टू है इसका square हम कैसे निकालेंगे, सिक्सटी फोर है इसका square हम कैसे निकालेंगे, या थर्टी फाइव थर्टी फाइव में तो फाइव हो जाएगा यूनिट नंबर, थर्टी थर्टी फोर भी ले लिया है, थर्टी सिक्स ले लीजिए, थर्टी सिक्स का square हम कैसे निकालेंगे। मतलब यूनिट नंबर ना ही ना तो हमारा शून्य है और ना ही हमारा फाइव है, तो हम इसका square square कैसे निकालेंगे, इसका वर्ग हम इन संख्याओं का कैसे निकालेंगे। तो हमारा ट्वेंटी थ्री का square हमें निकालना है, ट्वेंटी थ्री का वर्ग ज्ञात करना है। तो इसमें क्या करेंगे, ट्वेंटी थ्री का वर्ग, तो इसको हम इस वाले नंबर को ए मान लीजिए, इस वाले नंबर को बी मान लीजिए और इस वाले नंबर को सी मान लीजिए। तो हम इसमें क्या करते हैं, सबसे पहले लिखते हैं बी का square. बी का square मतलब ये जो इकाई वाला अंक है इसका वर्ग। उसके बाद में A B C, A B और सी, मतलब तीनों की मल्टीप्लाई, तीनों की मल्टीप्लाई करके बीच में लिखा जाएगा और लास्ट में लिखा जाएगा ए का वर्ग। सवाल करेंगे तो समझ में आ जाएगा। जैसे बी का वर्ग ये वाला ब्रैकेट में है ए बी सी, मतलब तीनों आपस में ऐसे लिखा है। तो बी का वर्ग हमारा कितना है, बी का वर्ग बी में, बी के स्थान पर कौन सी संख्या है, तीन, तो तीन का वर्ग कितना हो जाएगा, नौ। अब तीनों की मल्टीप्लाई ए बी सी, दो की गुणा तीन में करेंगे, दो तिया छः, और छः की गुणा दो में करेंगे, छः दूनी बारह, तो बारह में दो डिजिट संख्या हो गई, तो बारह का क्या लिखा जाएगा, दो, एक हो गया हासिल, मतलब एक कैरी हो गया। तो लास्ट में ए square, तो ए की जगह क्या है, दो, तो दो का वर्ग कितना हो जाएगा, चार, और चार में एक हमारा हासिल था तो चार और एक पाँच, तो तेईस का जो वर्ग होता है वो होता है पाँच सौ उनतीस। ऐसी सेम यहाँ पे समझ लीजिए, मतलब बी का square, जो बी के स्थान पे क्या लिखा है, जब हमने बी किसको माना है, जो इकाई वाला अंक है, तो बी का square कितना हो जाएगा, नौ। उसके बाद तीनों जो ये वाली संख्या है, ये है और इसका square है, इन तीनों की मल्टीप्लाई, दो तिया छः, छः दूनी बारह, बारह का दो हासिल एक, और फिर इसके बाद में लास्ट में क्या है, ए square, मतलब इस वाली संख्या का वर्ग, तो दो का वर्ग होता है चार, चार में एक हासिल जुड़ जाएगा तो पाँच, पाँच सौ उनतीस, तो तेईस का वर्ग कितना हो गया, पाँच सौ उनतीस। ऐसी ये वाली संख्या, इसमें क्या करेंगे, वही बी का square, तो इसके में भी तीन है, तो बी का तीन का square कितना हो जाएगा, नौ, तीनों की मल्टीप्लाई पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, तीस का क्या लिखा जाएगा, जीरो, हासिल कितना हो जाएगा, तीन। अब पाँच इस वाली का, इस वाली अंक का square लिखेंगे तो पाँच का वर्ग होता है पच्चीस, पच्चीस में तीन जोड़ देंगे कितना हो जाएगा, अट्ठाईस, तो तिरपन का square होता है हमारा दो हज़ार आठ सौ नौ। अब चौंतीस इसका, चौंतीस का square, तो इस पर सबसे पहले इस वाले अंक का square लिखेंगे, तो चार का square सोलह, सोलह का छः हासिल एक। अब तीनों की मल्टीप्लाई, तीन चौक बारह, बारह दूनी चौबीस, चौबीस में एक हासिल जोड़ देंगे तो पच्चीस का पाँच हासिल दो। अब तीन का square नौ होता है और तीन का square नौ, तो नौ में दो हासिल जोड़ देंगे, नौ और दो ग्यारह। ठीक है, चौंतीस का स्क्वायर हो गया हमारा एक हज़ार एक सौ छप्पन। ऐसी सेम इसमें करेंगे। सबसे पहले इस वाली संख्या का वर्ग दो दो दूनी चार, दो का वर्ग हो गया चार, तीनों की मल्टीप्लाई चार दूनी आठ आठ दूनी सोलह सोलह का छः हासिल एक, चार का वर्ग सोलह सोलह में एक हासिल जोड़ देंगे सत्रह तो बयालीस का वर्ग हो गया हमारा एक हज़ार सात सौ चौंसठ। सेम इसी में सबसे पहले इस संख्या का वर्ग, चार का वर्ग सोलह होता है तो सोलह का छः हासिल एक हो गया, तीनों की मल्टीप्लाई छः चौक चौबीस चौबीस दूनी अड़तालीस अड़तालीस में एक हासिल जोड़ देंगे तो उनचास उनचास का नौ हासिल चार, छः का वर्ग होता है छत्तीस छत्तीस में चार जोड़ेंगे तो चालीस तो चौंसठ का वर्ग हो गया हमारा चार हज़ार छियानवे। ऐसी छत्तीस का वर्ग निकालेंगे तो छः का वर्ग छत्तीस का छः हासिल तीन, तीनों की मल्टीप्लाई, तीनों की गुणा कर देंगे आपस में, तीन छंग अठारह अठारह दूनी छत्तीस छत्तीस में तीन हासिल जोड़ देंगे, उनतालीस का नौ हासिल तीन, और तीन का वर्ग होता है नौ नौ में तीन जोड़ देंगे तो बारह। तो छत्तीस का स्क्वायर हो गया हमारा एक हज़ार दो सौ छियानवे। तो इस वाली ट्रिक से हम किसी भी संख्या का वर्ग निकाल सकते हैं। तो जो इसका जिसका इकाई का अंक ज़ीरो था उसकी दूसरी दूसरी ट्रिक थी, उससे निकाल दिया था उसको। अगर इकाई का अंक पाँच था तो उसका भी एक बहुत शॉर्टकट तरीका था, उससे निकाल दिया था। उन संख्याओं को हम इस तरीके से भी निकाल सकते हैं। ये वाला तरीका थोड़ा सा उससे बड़ा है, लेकिन बार बार प्रैक्टिस करने पे बहुत ईजी है, आसानी से समझ में आ गया होगा। I hope कि अच्छे से समझ में आया होगा। आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगा तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। Study with Satyendra.